हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर करूंगी आप सभी के साथ में बहुत ही ज़बरदस्त Malai Boti Paratha rolls बनाने की रेसिपी घर पे। बहुत ही आसान मेथड से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी बनती है। इसको बनाने के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पे चिकन बोनलेस लिया हुआ है, जिसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और अब इसमें मैं कुछ मसाले डाल रही हूँ। सबसे पहले मैं इसमें वन टेबल स्पून लहसुन की पेस्ट डालूंगी, वन टेबल स्पून अदरक की पेस्ट डालूंगी। लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देने के बाद में इसमें हमें हरी मिर्च का क्रश किया हुआ पेस्ट डालना है एक टेबल स्पून, सफ़ेद मिर्चों का पाउडर डालना है वन टीस्पून, साथ ही इसमें हमें नमक डालना है हस्ब ज़रूरत टेस्ट के अकॉर्डिंग तकरीबन वन टीस्पून। और अब इसमें हमें भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून डालना है, गरम मसाले का पाउडर हाफ टी स्पून डालना है। साथ ही इसमें हमें दो टेबल स्पून फुल भरकर दही डालनी होगी, जो कि थोड़ी गाढ़ी रहनी चाहिए। साथ ही मैंने इसमें दो टेबल स्पून दूध के ऊपर जमी हुई मलाई ली है फेंट कर और अब इसको मैं अच्छे से मिला दे रही हूँ। यहाँ पे चिकन पे ये सारे मसाले हमें बिल्कुल अच्छे से लगा देने हैं, जिसकी वजह से चिकन में मैरिनेशन का प्रोसेस हो जाएगा और बहुत ही बोटियाँ सॉफ्ट बनेंगी। इस तरह से मैरिनेट कर कर बोटियों को पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रखते हैं, तब तक dough बनाते हैं, जिसके लिए दो कप हमें फ्लावर लेना होगा और इस फ्लावर में हमें बहुत चीज़ें ऐड करनी है। तो सबसे पहले मैं शक्कर डालूंगी one table spoon, half tea spoon नमक ऐड करूँगी और अब इसमें हमें घी या ऑयल ऐड करना होगा, जो कि आपको दो टेबल स्पून डालना है। डालने के बाद इसमें हमें लेना है नीम गर्म दूध और दूध से हमें इस dough को गूँथ लेना है। तो थोड़ा थोड़ा कर कर मैंने यहाँ पे पहले दूध डाली है और डालकर मैं इस dough को बिल्कुल अच्छे से कंबाइन कर लूँगी। यहाँ पे आपको ज़रूरत के मुताबिक इसमें दूध डालना होगा, तो थोड़ा थोड़ा कर कर डालिएगा क्योंकि थोड़ा गर्म है, जिससे शक्कर मेल्ट हो जाएगी और बहुत ही मुलायम सॉफ्ट सा dough तैयार होगा। तो ये देखिए तकरीबन मेरा पूरा जितना मैंने एक कप दूध लिया था वो पूरा इसमें चला गया है दो कप के लिए और इस तरह का सॉफ्ट सा dough रेडी है, इसको साइड पे कर लीजिए। अभी हमें एक चटनी बनानी है जो कि मिंट चटनी होगी। इसके लिए मैंने पुदीना लिया हुआ है, पुदीना के पत्ते मैंने फ्रेश तोड़ कर लिए हैं और अब मैं इसमें ले रही हूँ चार पाँच लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च लेनी है कट कर कर। इसी के साथ इसमें हमें हाफ़ लेमन जूस डालना होगा, जिससे थोड़ा टैंगी चटपटा बनेगा ये चटनी। इसमें हमें काला नमक डालना है वन टीस्पून, साथ ही इसमें वन टीस्पून चाट मसाला ऐड करूँगी मैं और इसी के साथ मैं थोड़ा सा सादा नमक भी डाल रही हूँ, नमक बराबर आ जाएगा। और अब इसमें हमें तकरीबन एक कप दही डालनी है और दही डालकर अभी हमें इसको ब्लेंड कर लेना है। जब तक चटनी पिसती है साइड पे कर लेते हैं और यहाँ पे हम dough की तरफ आते हैं। देखिए मैंने dough को ऊपर से भी ना एक टेबल स्पून ऑयल डालकर रख दिया था, जिससे इसके ऊपर पपड़ी नहीं जमे और बहुत अच्छा सॉफ्ट रहे ये। तो अभी पाँच मिनट हो गए हैं, मैं इसको दोबारा पंच लगाकर गूँथ लेती हूँ। इस तरह से ये और भी सॉफ्ट होता है और बहुत अच्छा सा ग्लूटेन फॉर्म हो जाता है इसमें। ये देखिए बिल्कुल नरम मुलायम सा हो गया है। तो इस तरह से आपको इसको दोबारा भी पंच लगाकर गूँथ लेना है, जिससे ये और सॉफ्ट हो जाए। जब ये इस तरह का हो गया है तो इसकी हमें पोर्शन कट कर लेने हैं। तो ना ज़्यादा बड़े ना ज़्यादा छोटे, दरमियाने साइज़ के बॉल्स बना लेती हूँ मैं और इस तरह से हमें पतले पतले पराठे बनाने होंगे। तो सारी लोइयाँ मैंने बना ली हैं। अब इन लोइयों को फर्दर गोल बनाकर रख लेती हूँ और उनसे मैं पराठे की लोइयाँ बना लूँगी।
और ये काम आप पहले कर लीजिएगा। अभी आते हैं नेक्स्ट स्टेप में, जहाँ पे हमें एक पैन लेना है। पैन में दो टेबल स्पून तेल डालनी है और इसमें हमारा सारा मैरिनेट करके रखा हुआ चिकन डाल देना है। देखिए, ये चिकन मैंने सारा डाल दिया है। फ्लेम अभी लगातार हाई रखी हुई है और हाई फ्लेम पे मैं चिकन को भून ले रही हूँ। इसकी वजह से इसमें दही का जो मॉइस्चर है वो भी निकलेगा, प्लस चिकन के खुद के जूसेस निकलेंगे। तो इसको दो तीन मिनट तक अच्छे से भून लीजिए। तो फ्लेम अभी लगातार हाई रहेगी और हाई फ्लेम पे इसको दो तीन मिनट तक भुनने के बाद में इसकी हमें लिड लगानी है और अब लो फ्लेम पे हमें इसको सात से आठ मिनट कुक कर लेना है। देखिए, मैंने लगातार इसको सेवन एट मिनट्स कुक कर लिया है, बीच में बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं किया क्योंकि मुझे इसको इसके खुद के जूसेस में कुक करना था और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट टेंडर हो जाएंगे, जूसी बनेंगे। इसीलिए एक बार आप इसको लगातार से कुक होने दें, उसके बाद इसको भून लें और भून कर चिकन बोटी तैयार हो जाएगी। इधर देखिए, मैंने लोइयाँ सारी बनाकर रख ली हैं फ्रेंड्स। इस तरह की लच्छा पराठा की लोइयाँ ईज़िली बना लीजिएगा आप और ये इस तरह से बन जाने के बाद में बोट पे सूखा फ्लावर लेकर इसको बेल लीजिएगा। यहाँ पे आपको पराठे को पतला बेलना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, इसलिए बड़ा बनेगा ये और इस तरह का पतला रहेगा, थिन शीट जैसा। इधर तवा गरम कर लीजिए और तवे पे ये पराठा एक एक करके डालना है और बस कुछ सेकंड में इसको सेक लेना है, दोनों तरफ से कच्चा पक्का सेक कर निकाल लेना है। आप चाहें तो इस पराठे को फ्रोज़ भी कर सकते हैं जिपलॉक बैग में डालकर। नेक्स्ट स्टेप में हमें लेना है अंडा। तो यहाँ पे मैंने अंडे क्रैक कर लिए हैं, यहाँ पे दो अंडा मैं ले रही हूँ और अब इसमें हमें थोड़ा सा नमक ऐड करना होगा, थोड़ा सा मैं काली मिर्च का पाउडर इसमें डालूंगी और अंडे को विस्क कर लूँगी। इस तरह से अंडा फिट जाता है तो सारे जो पराठे मैंने बनाकर रखे हैं ना, वो इसमें कोट हो जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है कि तवे पे वापस से तेल गरम करना है। एक एक पराठा हमें लेना है, हल्का हल्का सा जो कच्चा पक्का सेक कर रखा हमने, और ये जो अंडे का मिक्सचर है उसमें हमें कोट करना है और इधर गर्मा गर्म तवे पे डाल देना है। तो बिल्कुल नया यूनिक मेथड मैं आपको बता रही हूँ फ्रेंड्स। पराठे सारे आपको बना लेने हैं और बना लेने के बाद में आपको अंडे के मिक्सचर में डिप करना है और इधर गर्मा गर्म तवे पर डाल देनी है। ये देखें, एक साइड से ये सिक चुका है तो मैं इसकी साइड चेंज कर रही हूँ और दोनों तरफ से इसी तरह से मैं सेक लूँगी। बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्टी सा ये पराठा बनेगा और क्योंकि हम इसके रोल्स बनाने वाले हैं, ये रोल्स बहुत ही अच्छा बनते हैं। एक बार आप ज़रूर बनाकर देखिएगा। दोनों तरफ से अंडा भी हमारा सेक चुका है और पराठा भी जो था बाकी का कसर पूरा हो गया है, तो इस तरह से सेक लेना है। एक मैं आपको और दिखाती हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूँ कि आप ना इस तरह से अगर आप कभी मलाई बोटी पराठा रोल्स ट्राई कर रहे हो फ्रेंड्स, तो आप ना इस तरह से पराठे को बनाकर रख भी सकते हैं। कच्चा पक्का सेक कर फ्रिज में रख देंगे तो क्या होगा कि अंडे वाला प्रोसेस सिर्फ आपको करना रहेगा और उसके बाद में आप बोटियाँ, बोटी को प्रिपेयर कर कर इस तरह से बोटी रोल्स बना सकेंगे। तो बहुत ही आसान मेथड है, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये देखें, सारे पराठे मैंने सेक लिए हैं, बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं और बहुत टेस्टी यमी से पराठे बने हैं। और अब हमें क्या करना है कि अंडे के ऊपर इस तरह से हमें हल्का सा सॉस लगाना है और सॉस लगाने के बाद में इसमें मेयोनीज़ लगानी है।
इस तरह से मेयोनीज़ को भी स्प्रेड कर दीजिए और अब हमें हमारी सारी चिकन बोटी डाल देनी है। तो ये मलाई बोटी इस तरह से भर दी मैंने और अब इसके ऊपर हमें क्रंच के लिए एक्स्ट्रा क्रंच जो आएगा वो आएगा कुकुम्बर से और साथ ही मैंने अनियन के लच्छे काट लिए हैं। और इस तरह से इसके ऊपर हमें ये चटनी जो हमने बनाकर रखी थी वो ड्रिजल कर देनी है तकरीबन एक से दो छोटे चम्मच, जितना आपको पसंद है। यहाँ पे रोल को आप अपने हिसाब से प्रिपेयर कर सकते हैं, सॉसेज अपने हिसाब से डाल सकते हैं और ये देखें बोटी रोल्स बनकर तैयार हो गई है। इसी तरह से आपको सारे प्रिपेयर कर लेनी है फ्रेंड्स। तो एक बार आप ये Malai Paratha Boti रोल बनाकर देखिएगा, बहुत ही अच्छे बनते हैं और बनाने में भी बहुत आसान है। होपफुली आपको पसंद आएगा। मैंने बिल्कुल नया यूनिक मेथड बताया है, क्योंकि अंडे को इस तरह से अगर आप एक एक अंडे डालेंगे तो बहुत ज़्यादा अंडे जाते हैं। इसमें सिर्फ दो अंडे में आपके सारे पराठे कोट हो जाते हैं और बहुत ही अच्छे फ्लेवर के साथ में अंडा, अंडे का भी फ्लेवर आता है और चिकन का भी अपना फ्लेवर आता है। तो इस तरह से आप एक बार रोल प्रिपेयर कर कर देखिएगा, घर में सभी को खिलाइएगा, उम्मीद है सबको बहुत पसंद आएगी। तो सारे मैंने बोटी रोल्स इसी तरह से प्रिपेयर कर लिया है फ्रेंड्स और देख सकते हैं आप कि बिल्कुल प्लेट भरकर बनकर तैयार हुआ है। तो आप भी घर पर ढेर सारे रोल्स बनाकर अपने बच्चों को, अपने मेहमानों को, घर में सभी को खिला सकते हैं, जो कि उनको बहुत पसंद आएगी। तो बाज़ार से अगर आप रोल खाना पसंद करते हैं तो एक बार घर पे ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छा सा हेल्दी सा बनके तैयार होता है और बनाना भी कम आसान है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.